तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Vishal education में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता होगा, आप लोगों के रोजगार पंजीयन नहीं हो पा रहे हैं, पिछले एक हफ्ते से साइट बंद है। तो जिनके भी रोजगार पंजीयन नहीं हो पाए हैं तो वो टेंशन मत लें, क्योंकि लोन को टेंशन ये थी कि तीस तारीख MP Police की डेट है और वो हो जाएगा तो फिर क्या करेंगे, कैसे फॉर्म भरेंगे। तो मैं आपके लिए बताने वाला हूँ, आपकी प्रॉब्लम का हल लेके आया हूँ मैं आज आपके लिए MP Police की भर्ती 2020-21 के बारे में और उसकी डेट बढ़ी नहीं बढ़ी क्या है उसके बारे में पूरी जानकारी ऑफिशियल न्यूज़ में आपके लिए लेकर के आया हूँ। तो ये वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बात करूँ, बताऊँ, रोजगार कार्यालय मध्य प्रदेश की तरफ से एक लेटर जारी हुआ था समस्त कलेक्टर्स के लिए कि ये जो माई MP पोर्टल जो रोजगार पोर्टल है उसकी समस्या के संबंध में बताया गया है। और उन्होंने कहा है कि एक समय में पचहत्तर हज़ार से भी अधिक लोग वेबसाइट पे आ रहे थे, तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक के कारण वेबसाइट क्रैश कर रही थी, वेबसाइट नहीं चल रही थी। तो इसके लिए भी उन्होंने यहाँ बोला है कि सर्वर पर का, काम चल रहा है, उसकी जो सर्वर की स्पीड है उसको बढ़ाने के लिए काम चल रहा है और उसके पंजीयन का कार्य निरंतर जारी है। और उससे भी इनके ये काम करने से बहुत अच्छी फिर भी सुधार आई है, पंजीयन होने लगे हैं धीरे धीरे। और सबसे पहली चीज़, अतः क्षेत्र के आवेदकों को सूचित किया जाता है कि आवेदक के हितों को किसी प्रकार की क्षति नहीं होगी। सीएम हेल्पलाइन की शिकायतों का निराकरण भी इसी प्रकार किए जाएंगे और आवेदकों को निम्नलिखित बिंदु को मार्गदर्शन किया जाएगा, जिसमें से इन्होंने कहा है कि MP Police की जो है, इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि MP Police की भी डेट बढ़ने के लिए कार्यवाही जारी है। देखिए, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे डॉट किया। साथ ही पुलिस आरक्षक भर्ती की तिथि भी आगे बढ़ाने की कार्रवाई चल रही है। तो दोस्तों, बहुत अच्छी बात, खुशखबरी की तिथि तीस तारीख जो थी वो तीस जनवरी से बढ़ करके शायद पंद्रह फरवरी मेरे हिसाब से होने वाली है। तो आप लोग चिंता ना करें बिल्कुल भी, और किसी प्रकार की समस्या नहीं होने वाली है। तो चलिए अब मैं ले चलता हूँ आपको रोजगार पंजीयन की वेबसाइट पर और कैसे उसको काम करते हैं उसमें देख लेते हैं। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं एमपी रोजगार पोर्टल की हम लोग साइट पे हैं और जो छात्रों के मन में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं एमपी ऑनलाइन की साइट से या उनके कंप्लेंट से, तो वो उनके उत्तर इन्होंने दिए हैं बहुत अच्छी आसानी से। तो सबसे पहले यदि आपका पहले से नो your registration पर रजिस्ट्रेशन आईडी एन ए शो होती है तो आपकी प्रोफाइल कंप्लीट नहीं हो रही है तो क्या करना चाहिए, तो आप लॉगिन करें और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाएगा। आप लॉगिन करेंगे तो आपको यदि फॉरगेट पासवर्ड करना होगा, पासवर्ड नहीं पता है तो आप पासवर्ड करने के लिए आपको इन नंबरों पर कॉल करना होगा, तो यहाँ से आप फॉरगेट कर सकते हैं, या फिर help desk M P Rojgar dot M P dot G O V इन पर भी आप अपनी जानकारी भेज करके पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। और फिर आता है नया पंजीयन के लिए क्या करें, तो नया पंजीयन के लिए आप सभी को पता होगा कि फॉर्म रजिस्ट्रेशन करके या पर्सनल डिटेल फिल करेंगे तो फिर इससे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट और डेट आगे बढ़ जाएगी तो फिर कोई दिक्कत है नहीं आप लोग की। और देख सकते हैं ये इसमें आने लगा है छः फरवरी 2021 कर दी गई है, ठीक है। तो तीस तारीख से छः तारीख कर दी गई है फ़िलहाल के लिए, और अभी फिर से छः से पंद्रह भी पहुँचेगी, कोई दिक्कत नहीं है। तो जिनके रजिस्ट्रेशन नहीं हुए हैं तो वो या तो सुबह जल्दी करें या फिर रात में बारह बजे के बाद करें, तो रजिस्ट्रेशन उनका आसानी से हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।